हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है obstacles टू cure. दोस्तों, ये Organon of Medicine में शॉर्ट नोट में पूछा जाता है, कभी-कभी 10 नंबर में भी पूछ लिया जाता है। तो आइए देखते हैं कि obstacles ऑफ cure क्या है। दोस्तों, obstacles टू cure का मतलब ये हो गया कि हिंड्रेंस टू cure, यानी कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर हैं जो हमें डिजीज को cure होने में रोकते हैं। ठीक है, यानी कि आपको डिजीज को ठीक करना होगा अगर, तो आपको ये जो obstacles आ रहे हैं बीच में, उसको आपको मेंटेन करना होगा, उसको हटाना होगा। मेंटेन भी नहीं करना होगा, क्या करना होगा, बेसिकली हटाना होगा। ठीक है, अदरवाइज वो cure नहीं हो पाएगा। तो जब भी अगर किसी डिजीज में obstacles आएँगे तो आपको उस obstacles मतलब एक तरह से बोलें बाधा, डिजीज को ठीक होने में जो बाधा ला रहे हैं, अगर वो obstacles रहेंगे, हिंड्रेंस रहेंगे, तो बंदे का डिजीज ठीक नहीं होगा, वो cure की तरफ नहीं जाएगा। तो वही बेसिकली हमें देखना है कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमें obstacles कॉज करवाती हैं। जैसे फर्स्ट नंबर में एक्साइटिंग या मेंटेनिंग कॉज। ऐसे बहुत सी चीज़ें होती हैं जो एक्साइट कर देती हैं, डिजीज को बढ़ा देती हैं। ठीक है, तो अगर कोई ऐसे फैक्टर हैं जो डिजीज को बढ़ा देते हैं, तब आप उस चीज़ को ठीक नहीं कर पाओगे। या फिर मेंटेनिंग कॉज, जिसमें आपकी डिजीज बनी हुई है उसका मेंटेनिंग कॉज मेंटेन है। जैसे कि मान लीजिए, मैंने एग्जांपल लिखा हुआ है यहाँ पे कई सारे, जैसे मान लीजिए कि डाइट, जैसे किसी बंदे को डायबिटीज मेलाइटस हुआ है, आपको पता है कि आपको मीठा नहीं खाना है, ठीक है, मीठा नहीं खाना है। अब दोनों एक ही एग्जाम्पल से मैं दोनों बता दूंगा। तो डायबिटीज है, आपको मीठा नहीं खाना है, अगर आप मीठा खा लोगे तो एक एक्साइटिंग कॉज की तरह काम करेगा, यानी आपके डायबिटीज यानी कि ब्लड शुगर क्या होगा, बढ़ जाएगा। यानी कि अगर आप डायबिटीज की दवा कितनों भी अच्छे से दे दो, लेकिन अगर बंदा बार-बार मीठा खा लेगा तो वो क्या होगा, डायबिटीज एक्साइट कर जाएगी, बढ़ जाएगा। या फिर मान लीजिए किसी को डायबिटीज है लेकिन वो मीठा खाना बंद नहीं कर रहा, पोटैटोज खाना नहीं बंद कर रहा, और भी चीज़ें जो मेंटेन करना है, शुगर फ्री चीज़ें लेना है, वो बंद नहीं कर रहा है, डेली की डाइट में ले रहा है, तो क्या होगा, आप कितनों भी अच्छा दवा दिए रहोगे लेकिन वो ठीक नहीं होगा, क्योंकि उसने मेंटेन करके रखा है, यानी कि शुगर फ्री चीज़ें खाने से बंद नहीं कर रहा है वो, तो उस चीज़ को मेंटेन करके रखा है। तो एक्साइटिंग और मेंटेनिंग कॉज का बेसिकली इतना ही मतलब है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो डिजीज को बढ़ा दे, एक्साइट कर दे, जैसे कि शुगर है, आप मेंटेन किए वो अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी आप शुगर खा लोगे यानी कि मीठा खा लोगे तो आपका जो है डायबिटीज़ बढ़ जाएगा, that's the exciting cause. और मेंटेनिंग कॉज हम रोज़ खाए जा रहे हैं, रोज़ खाए जा रहे हैं, हम मान ही नहीं रहे। तो दोस्तों डाइट का बहुत बड़ा रोल होता है ऑब्स्टेकल ऑफ cure में। डाइट बहुत सी चीज़ों को हिंड्रेंस कर रही है। आपको पता है कि पेशेंट को पाइल्स है, मैंने एक एग्जाम्पल यहाँ लिखा है, आप कईयों एग्जाम्पल लिख सकते हो। पेशेंट को पाइल्स है, आप बोल रहे हो नहीं मिर्च मसाले मसालेदार चीज़ें नहीं खाना है, स्पाइसी चीज़ें नहीं खाना, और डेली वो खाया जा रहा है, तो उसकी पाइल्स कभी ठीक नहीं होगी क्योंकि वो मेंटेनिंग कॉज है। ठीक है, ऐसे बहुत से एग्जाम्पल, मान लीजिए किसी को सीओपीडी है, अस्थमा है, या फिर बहुत ज़्यादा बलगम बन रहा है, तो आप उसको मिल्क बंद करोगे, भाई दूध मत पीना। अगर वो दूध पिएगा तो मेंटेनिंग कॉज है। किसी को प्रोस्टेट में इन्फ्लामेशन है, प्रोस्टेटाइटिस है, अगर वो मिल्क का सेवन कर रहा है तो मिल्क के सेवन से प्रोस्टेट का मेंटेनिंग कॉज है, वो हमेशा इन्फ्लामेशन बना रहेगा। तो हमें डाइट को भी बताना होगा, इसीलिए डॉक्टर हैनीमैन सर ने डाइट एंड रेजिमेन अलग से Organon of Medicine में लिख रखे हैं। हम उसका एक सेपरेट वीडियो बना के अपलोड कर देंगे ताकि आप लोग समझ जाएं कि क्या-क्या चीज़ें आपको लेनी है, क्या-क्या चीज़ें नहीं लेनी है। तो डाइट एंड रेजिमेन का अलग से वीडियो बना हुआ है। फिर देखिए हैबिट, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आदत में है। जैसे मान लीजिए आपको लीवर सिरोसिस है और आपको अल्कोहल नहीं पीना है, लेकिन आपकी आदत है, आप अल्कोहल बंद नहीं कर सकते क्योंकि बंद करोगे तो आपको विड्रॉल सिंड्रोम हो जाएगा। लेकिन आप कम कर सकते हो, लेकिन कम भी नहीं कर रहे हो तो लीवर डिजीज ठीक नहीं होगी, चाहे आप कितनों भी अच्छी दवा दिए रहें। ये कहीं ना कहीं cure में आपको बाधा डालेगी, हिंड्रेंस कॉज करेगी, क्योंकि आप अल्कोहल लेना बंद नहीं कर रहे हो। आपको हेपेटाइटिस है लेकिन फिर भी आप अल्कोहल ले रहे हो। आपको अस्थमा है और डॉक्टर ने बोला आपको सिगरेट नहीं लेना है, सीओपीडी है, आपको एम्फाइसीमा है, आपको स्मोकिंग बंद करनी है, लेकिन आपकी हैबिट है स्मोकिंग, लेकिन आप बंद नहीं कर पा रहे हो, तो सीओपीडी वो ठीक नहीं होगा। तो हमेशा जो है हैबिट, जो आपके हैबिट में आ गई है चीज़ें, उसको आपको हटाना होगा। अगर वो ऑब्स्टेकल टू cure में आ रही है तो आपको अल्कोहल बंद ही करना पड़ेगा किसी भी हाल में। इन्वायरमेंटल भी फैक्टर आते हैं ऑब्स्टेकल में, जैसे रूमेटॉइड अर्थराइटिस है, अगर मौसम डैम्प वेदर आ रहा है, बरसात का मौसम आ रहा है, तो रूमेटॉइड अर्थराइटिस एक्साइटिंग कॉज की तरह काम करेगा और वो बढ़ जाएगा। इन्वायरमेंटल फैक्टर है और आपने बोला क्या कि डैम्प वेदर में आपकी दिक्कतें बढ़ सकती हैं और हो सकता है रूमेटॉइड अर्थराइटिस वालों को डैम्प वेदर में, बरसात के मौसम में, ठंड के मौसम में दिक्कतें बढ़ जाएं, उनको ठीक करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। ऐसे ही ऑक्यूपेशनल है, बहुत से लोग ऑक्यूपेशन के वजह से बीमार पड़ते हैं, जैसे सार्कोइडोसिस है, लंग्स की बीमारी है sarcoidosis. Sarcoidosis asbestos asbestos factory में काम करने वाले लोगों को अक्सर सार्कोइडोसिस हो जाता है। तो आपको इस पेशेंट को अगर ठीक करना है तो वहाँ से निकलना होगा, ठीक है। तो ऑक्यूपेशन के वजह से कभी-कभी आपकी दिक्कतें हो जाती हैं। आपको मान लीजिए कि रूमेटॉइड अर्थराइटिस ही है और आपको एसी में बैठ के काम करना है, ठंड है, डैम्प वेदर है, डैम्प की तरह, तो आपका वो कभी नहीं जाएगा, है ना। आपको एलर्जिक राइनाइटिस है और आप एसी में बैठ के काम कर रहे हो तो आपको छींके आएंगे ही आएंगे। ये ऑक्यूपेशनल है क्योंकि आप ऑक्यूपेशन को हटा नहीं सकते, तो कहीं ना कहीं ऑब्स्टेकल ऑफ cure में ऑक्यूपेशनल भी आते हैं। तो आपको हमेशा केस टेकिंग के दौरान हर एक चीज़ पूछनी होगी कि बंदा ठीक क्यों नहीं हो रहा है, क्या-क्या ऐसी चीज़ें जो हिंड्रेंस कॉज कर रही है, कहीं उसकी डाइट तो नहीं ना है। कभी-कभी आप कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन एक डोज दे के छोड़ देते हो और बंदा कॉफ़ी चॉकलेट खा लेता है, है ना। तो कॉफ़ी और चॉकलेट अगर ले लेगा तो हमारी दवा एंटीडॉट हो जाएगी, वो भी डाइट के अंतर्गत है। हैबिट मैंने बता दिया, इन्वायरमेंटल फैक्टर है, ऑक्यूपेशन की भी बात हो गई।
कभी-कभी सोशियो इकोनॉमिक होते हैं, जैसे पुअर फैमिली हैं, वो ठीक से अपना न टेस्ट करा पा रहे हैं, जांच करा पा रहे हैं, ठीक है, तीन महीने से खांसी आ रही है, आपके पास आए और आपने कहा कि भाई साहब मॉन्टेक्स टेस्ट करा लीजिए, मुझे टीबी का डर, डर हो रहा है, लेकिन उसके पास पैसा नहीं है, वो मना कर रहा है, तो आप टीबी की दवा ऐसे भी नहीं चला सकते बिना जांच के। तो ऐसे लोग जो पुअर फैमिली से हैं, जिनको डायग्नोसिस वगैरह बनाने, डायग्नोसिस ना बोल के कहें कि हम टेस्ट लिखें और वो ना करा पाएँ, या फिर कम एजुकेशन के वजह से वो सही से इलाज नहीं करा पाते, तो सोशियो इकोनॉमिक भी कहीं ना कहीं पैसे की वजह से भी वो सही से इलाज नहीं करा पाते, जांच वगैरह नहीं करा पाते, तो कहीं ना कहीं इनको भी ऑब्स्टेकल टू cure है, क्योंकि जब तक आप डिजीज की डायग्नोसिस नहीं बना पाओगे तब तक आप ठीक नहीं कर पाओगे। तो ये सब मेंटेनिंग कॉज है, क्योंकि उसके पास पैसा होगा नहीं, वो जांच कराएगा नहीं। तो इसमें से बहुत से ऐसे फैक्टर जो एक्साइट कर देते हैं, बहुत से ऐसे फैक्टर जो मेंटेन हैं, ठीक है। मियाजमेटिक कॉज देखिए, मियाजमेटिक कॉज में आपको बहुत से ऐसे चीज़ें होती हैं जिनमें आप miasm को कंसीडर करके रेमेडी का सिलेक्शन नहीं करते हो, तब भी वो ऑब्स्टेकल टू cure है। इसलिए हमेशा miasm को हटाना होगा। आपको पता है ना कि हमेशा कोई भी डिजीज होती है तो कैसे होती है, ये है वाइटल फोर्स, आपको ये बात पता होगी, वाइटल फोर्स डिरेंज होता है, ठीक है। जब वाइटल फोर्स डिरेंज होगा तो हमको साइन एंड सिम्टम मिलेगा, यानी कि उसको हम लोग डिजीज बोल देते हैं। तो ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो वाइटल फोर्स को डिरेंज करते हैं? वाइटल फोर्स तो अपने से होता नहीं है, हम बैक्टीरिया वायरस मानते नहीं हैं, तो वाइटल फोर्स को डिरेंज करने का जो कारण है वो क्या है? miasm है। इसी miasm के वजह से वाइटल फोर्स डिरेंज हुआ है। आप चाहे कितना भी वाइटल फोर्स को अरेंज कर लें, आप सोचो वाइटल फोर्स को अरेंज कर लें और बंदा cure हो जाएगा, नहीं होगा, क्योंकि आपके पीछे miasm लगा हुआ है। आपको इस miasm को हटाना है। कितनों भी मान लीजिए कोई स्टेप पेशेंट है, नाइट्राम्यूर पेशेंट है, ठीक है, इमोशन को सप्रेस कर रही है, या फिर घर में कोई बार बार इसको डांट रहा है, तो मेंटेनिंग कॉज है इमोशनल फैक्टर, माइंड से, मेंटली रूप से। तो आपको वाइटल फोर्स को अरेंज करने के लिए इस miasm को हटाना ही होगा। तभी हम लोग एंटी मियाजमेटिक ड्रग्स देते हैं, एंटी वाइटल फोर्स ड्रग्स नहीं देते, एंटी मियाजमेटिक ड्रग्स देते हैं भाई, कि भाई miasm को हटाइए। अगर किसी बंदे में miasm हट जाएगा, वाइटल फोर्स अपने आप अरेंज हो जाएगा और बंदा cure हो जाएगा। तो अगर आप मियाजमेटिक मेडिसिन नहीं दे रहे हो, सही से सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तब भी ये ऑब्स्टेकल टू cure होगा। बहुत से ऐसी बीमारियां होती हैं जैसे कि पैथोलॉजिकल कॉज होते हैं, जैसे रिवर्सिबल डिजीज। ऐसी बीमारियां बहुत सी होती हैं जो रिवर्स कर जाती हैं, जिनको आप ठीक नहीं कर सकते। ऐसी बहुत सी बीमारियां होती हैं जो इरिवर्सिबल होती हैं, बिल्कुल वो एकदम, अब कैंसर है, कैंसर को आप ठीक नहीं कर सकते, पैलिएशन कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जिनको आप ठीक करने में मुश्किल आता है, लेकिन आप पैलिएट कर सकते हो, cure कर नहीं सकते हो। कैंसर हो गया, ऐसे बहुत सी बीमारियां हैं, ठीक है।
कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनको फ्यू एंड साइन सिम्टम है, यानी वो डिजीज इनक्योरेबल ही है। जब आप साइन एंड सिम्टम ही नहीं बोल रहा है पेशेंट, ना मेंटल रूप से, ना फिजिकल रूप से, ना डिजीज के ऊपर, तो आप टोटलिटी कैसे बनाओगे? तो फ्यू साइन एंड सिम्टम वाले बीमारियों को भी ठीक करने में दिक्कत होती है, काफ़ी मेहनत करना पड़ता है। तो गाइज इतने सारे ऑब्स्टेकल टू cure हैं, आपका इसको नोट्स बनाइए। मैंने बहुत शॉर्ट नोट बनाया है लेकिन बोला बहुत कुछ है, तो एग्जाम्पल आप लोग भी दे सकते हो, कोई ऐसी बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो किसी भी बीमारी को ठीक करने के लिए ये obstacles को हटाना होगा। अगर आप इन चीज़ों को नहीं हटाओगे, सिर्फ मेडिसिन पे भरोसे रखोगे तो ये cure नहीं होगा। तो हमेशा ऑब्स्टिकल टू cure हटाना होगा, खास करके डाइट और हैबिट पे आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। तो आप इस पे नोट्स बनाइए। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो subscribe करिए। Thank you guys.